फ्रेंड्स, एक बार फिर आपको बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम यहाँ पर बात करने वाले हैं यूपी scholarship form फिल करने की last date के बारे में। आपको पता ही होगा, आप कॉलेज या यूनिवर्सिटी के अगर स्टूडेंट्स हैं तो आप scholarship form ज़रूर फिल करते होंगे, चाहे आप S C S T category के स्टूडेंट्स हों या फिर जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट्स हों या फिर ओबीसी कैटेगरी के स्टूडेंट्स हों या फिर माइनॉरिटी कैटेगरी के स्टूडेंट्स हों, सभी स्टूडेंट्स अपना scholarship form जरूर फिल करना चाहते हैं। तो आज की इस वीडियो में आपको यही बताने वाला हूं कि उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट की तरफ से scholarship form फिल करने की जो last date है वो आपके लिए क्या रखी गई है। ठीक है, एक चीज़ आप ध्यान दें, ये जो last date बताई जा रही है ये क्लास नाइन्थ और टेंथ के लिए नहीं है, ये चीज़ ध्यान रखना है। क्लास नाइन्थ और टेंथ के अलावा चाहे आपका कोई सा भी कोर्स हो, कैसा भी कोर्स हो, सभी कोर्सेज के लिए है। केवल कक्षा नौ और दस के लिए ये last date नहीं है, उनकी last date अलग है। ठीक है, तो वो स्टूडेंट्स इस वीडियो को ना देखें और ना ही उन स्टूडेंट्स के पास इस वीडियो को शेयर करें जो क्लास नाइन्थ टेंथ के हों। ठीक है, कक्षा नौ और दस के स्टूडेंट्स इस वीडियो को बिल्कुल ना देखें, आपके लिए ये वीडियो नहीं है। कक्षा नौ और दस के अलावा आप चाहे किसी भी कॉलेज के स्टूडेंट्स हों, किसी भी यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स हों, यूपी में किसी भी कोर्स के स्टूडेंट्स हों, सभी के लिए केवल क्लास नौ और दस को छोड़कर। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। ठीक, तो यहाँ पर बताया गया कि शैक्षणिक सत्र 2023-24 में सबसे पहले जो last date बता रहे हैं हम जनरल कैटेगरी के लिए बता रहे हैं। ठीक है, जनरल कैटेगरी और अन्य पिछड़ा वर्ग मतलब ओबीसी कैटेगरी, इसके अलावा अल्पसंख्यक मतलब माइनॉरिटी कैटेगरी। ठीक है, इन सभी कैटेगरी के लिए जो last date रहेगी उसे अब आप यहाँ नीचे देखेंगे और नीचे आने के बाद सभी स्टूडेंट्स एक बार में ध्यान से देख लेंगे। यहाँ पर बताया गया है छात्र स्तर से ऑनलाइन आवेदन भुगतान आदि की जो प्रक्रिया है वो छात्रों द्वारा ऑनलाइन आवेदन किया जाना, जिसकी last date रहेगी 10 जनवरी। ठीक है, सभी स्टूडेंट्स को समझ में आ गया होगा। सामान्य वर्ग जिसे आप जनरल कैटेगरी बोलते हैं और अन्य पिछड़ा वर्ग जिसे आप ओबीसी कैटेगरी बोलते हैं और अल्पसंख्यक वर्ग जिसे आप माइनॉरिटी कैटेगरी बोलते हैं, इन तीनों कैटेगरी की जो last date है फॉर्म भरने की वो 10 जनवरी तक है। 10 जनवरी तक आप अपना जो फॉर्म है उसे फिल कर सकते हैं और 16 जनवरी तक आपको अपने फॉर्म का जो प्रिंट आउट है, यानी कि जो फॉर्म होता है, फॉर्म की जो हार्ड कॉपी होती है वो अपने संबंधित कॉलेज, यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूट डिपार्टमेंट में ले जाकर जमा करना होगी। ये जो last date हो गई ये हो गई आपकी जनरल, ओबीसी और माइनॉरिटी कैटेगरी के लिए। अब इसी तरह से सेम टू सेम जो जानकारी पहले बताई गई थी वही जानकारी आप इस वीडियो में भी यानी कि इस नोटिस में भी इंक्लूड कर दीजिए। अगली जो last date है वो एससी और एसटी कैटेगरी के लिए स्टूडेंट्स के लिए, तो सभी स्टूडेंट्स यहाँ पर ध्यान दें। अगली जो जानकारी मिल रही है वो एससी और एसटी कैटेगरी के स्टूडेंट स्टूडेंट्स के लिए जो last date रहेगी वो रहेगी आपकी 31 मार्च 2024। ठीक है, 31 मार्च 2024। इसमें दो चरण बताए गए हैं, दो चरणों में ये फॉर्म फिल किए जा रहे हैं। पहली जो last date रहेगी वो आपकी 31 दिसंबर रहेगी। अगर आप 31 दिसंबर तक अपना फॉर्म फाइनल सबमिट कर देते हैं तो आपकी जो scholarship है वो मार्च तक आपको मिल जाएगी, मार्च 2023 तक आपको मिल जाएगी। जी हाँ दोस्तों, आपकी जो scholarship होगी, जो पैसा आएगा वो मार्च 2024 तक आपको मिल जाएगा, ठीक है। देख सकते होंगे यहाँ पर धनराशि का जो अंतरण हो जाएगा वो मार्च 2024 तक हो जाएगा, 15 मार्च तक। अगर आप 31 दिसंबर तक फॉर्म फिल कर देते हैं तब ये जो जानकारी आ रही है ये एस सी एस टी के लिए है, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखना है, ठीक। अगर आप यहाँ पर 1 जनवरी 2024 से लेकर 31 मार्च 2024 तक आवेदन करेंगे S C S T category के स्टूडेंट्स, तो आपकी जो scholarship आएगी तो वो थोड़ा आगे जाकर आएगी, ठीक है, यानी कि 31 मार्च के बाद में ही आएगी। बाद में आप कह सकते हैं 31 मार्च तक तो फॉर्म ही फिल किए जाएंगे, क्योंकि आप सेकेंड चरण यानी कि द्वितीय चरण में फॉर्म फिल करेंगे तो आपकी जो scholarship आएगी वो 21 जून के आसपास में आएगी, ठीक है। तो अगर आप 31 दिसंबर तक फॉर्म फिल कर देंगे तो 31 मार्च तक आपकी scholarship आ जाएगी। अगर आप 31 मार्च तक फॉर्म फिल करेंगे यानी कि 1 जनवरी से फॉर्म फिल करेंगे, 1 जनवरी से लेकर 31 मार्च के बीच, तो आपकी scholarship फिर जून में आएगी। ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिए अपने कॉलेज यूनिवर्सिटी फ्रेंड्स के साथ। बाकी अगर आप Channel पर नए हैं तो Channel को Subscribe जरूर कर लीजिए। आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हुए एक नई वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you so much for watching this.